हेलो दोस्तों, मेरे चैनल Sidh Shabar Mantra में आपका हार्दिक स्वागत है। और दोस्तों आ, मैं हमेशा की तरह आपके लिए फिर एक और नई वीडियो लेकर के आया हूं, जो कि बहुत ही अच्छा shabar mantra है, जिसको सिद्ध करने में भी कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी, बहुत ही आसानी से सिद्ध हो जाता है और बहुत ही मतलब कि शक्तिशाली जिसको बोलते हैं, बहुत ही शक्तिशाली मंत्र है। देखिए होता क्या है कि अगर जैसे मान लिया कभी कोई व्यक्ति कहीं शमशान घाट में चला जाता है या कुछ खा पी करके इधर उधर निकल जाता है या कोई किसी पे कुछ करवा देता है, तो उस पोजीशन में उसको भूत प्रेत या मतलब कोई भी ऐसी आत्मा उसको घेर लेती है, तो उसको दूर करने के लिए ये मंत्र मैं आपको बताऊंगा। shabar mantra है और भगवान महावीर हनुमान जी का मंत्र है। और आप सब लोग तो जानते ही हैं हनुमान जी की माया कि नासे रोग हरे सब पीरा, जपत निरंतर हनुमत वीरा। तो कहने का मतलब ये है कि काफ़ी शक्तिशाली मंत्र है और भूत प्रेत को तो समझिए कि बस मिनटों में उनका काम है कि चुटकी बजाते ही उनका समाधान कर देना। और देखिए दोस्तों, आपको मंत्र बताने और साधना बताने से पहले मैं एक बात फिर आपसे कहूँगा कि जो मेरे चैनल पे नए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में ही घंटे के बटन को भी प्रेस कर दें, ताकि मेरे आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। और हाँ दोस्तों, एक बात और मैं बताऊंगा कि मैं अपने चैनल पर जो भी मैं साधना या मंत्र में डालूंगा वो शत प्रतिशत बिल्कुल एकदम सही और सटीक जानकारी के साथ होगा। कभी भी मैं इधर उधर की बातें तो मैं करता ही नहीं हूँ कि आ, अपना चैनल बढ़ाने के लिए या फिर अपने व्यूज़ बढ़ाने के लिए लोग इधर उधर की बातें करके और मतलब बिना तथ्य के कोई भी साधना डाल देते हैं, तो मैं ऐसा कभी नहीं करता, ना ही मैं करना चाहता हूँ। क्योंकि देखिए साधनाओं का मार्ग बहुत ही टेढ़ा मार्ग है, एकदम तीखा तलवार की तरह। क्योंकि अगर इसमें थोड़ी गलती हुई तो फिर आपके जीवन पर भी बन सकती है। तो इसलिए मैं कहूँगा कि सबसे पहली बात तो यह है कि आप किसी गुरु का धारण करें तो बहुत अच्छा है, गुरु के सानिध्य में ही साधना करनी चाहिए। और कभी भी मैं अपने चैनल को आगे बढ़ाने के लिए, ऐसा मेरा उद्देश्य नहीं है कि मैं गलत साधना डालूं, लेकिन और सबसे सही और सटीक जानकारी के साथ मैं साधना डालूंगा, ये निश्चित है, परम सत्य है ये।
ठीक है, तो अब मैं आपको इस साधना के बारे में विस्तार से मैं बताता हूँ, और उससे पहले मैं एक गुजारिश और करूँगा कि मेरी वीडियोस को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, ताकि देखिए मैं भी चाहता हूँ कि चैनल थोड़ा मेरा ग्रोथ करे, जिससे कि लोगों को सही और सटीक जानकारी मिले। जो भी मेरे चैनल पे आए उसको झूठ और फरेब ना मिले, बस मैं इतना चाहता हूँ। क्योंकि ना तो मेरे गुरु ने ये मुझे सिखाया कि किसी को झूठ या फरेब सिखाओ, और ना ही मैंने अपने जीवन में कभी सीखा है ये चीज़ कि मैं किसी के साथ गलत करूं या फिर किसी को गलत जानकारी दूं। मैं चाहता हूं कि सही और सटीक जानकारी मिले, तो उससे बढ़िया कुछ नहीं है। क्योंकि यार मेरा क्या जाता है बताओ, मेरा कुछ नहीं जाता, मैं सिर्फ आपको जानकारी दे रहा हूं बस। लेकिन मेरे पास से मैं आपको ज्ञान दे रहा हूं या फिर जो भी साधना है वो मैं दे रहा हूं, लेकिन मेरे पास से कुछ आप पैसा थोड़ी ना लेके जा रहे हो कि मेरा कुछ छीन के ले जाओगे। मेरे पास जो है वो तो है ही है, वो तो रहेगा, तो मुझे क्या मतलब होगा कि भाई मैं गलत जानकारी दूं। और मैं अगर मैं सत्य के साथ चलूंगा तो आ, मेरा चैनल तो ऑटोमेटिक ही ग्रोथ कर जाएगा, क्योंकि आप लोग हैं ना करने के लिए मेरे साथ, तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है उस चीज़ के। तो आइए मैं आपको इस साधना के बारे में मैं आपको बताता हूँ। देखिए, सबसे पहले हनुमान जी का मंत्र है, तो आप ये बात तो अवश्य सोच लें कि पूर्ण पवित्रता के साथ इस मंत्र का जप करें, पूर्ण पवित्रता के साथ। किसी भी शनिवार को हनुमान जी की प्रतिमा रख लें, स्नान आदि कर लें, उसके पश्चात ही आप जप के लिए बैठें। तो स्थान का चुनाव में एक विशेष ध्यान रखना है कि वो पूर्णतः एकांत होना चाहिए, या जहां पर मतलब किसी बाहरी व्यक्ति का प्रवेश संभव ना हो। ऐसा नहीं होना चाहिए कि यार घर में तुम कर रहे हो, एकांत कमरे में भी कर रहे हो, लेकिन होता क्या कि बच्चे आ जाते हैं इधर उधर से, और हो सकता है कि पीछे से धर्मपत्नी आ जाए कि अजी सुनते हो वो घर में वो चीज़ नहीं है। तो मतलब कि मेरे कहने का यह कि उसमें फिर किसी का प्रवेश नहीं होना चाहिए, और जितने दिन तक की साधना है तो उत, उतने दिन तक उसमें कोई प्रवेश ना हो, मतलब कि एकांत होना चाहिए। तो इस चीज का विशेष ध्यान रखें। और मंत्र तो उसी दिन से आप शनिवार के दिन से मंत्र जप प्रारंभ करें, और नित्य इक्कीस दिन तक आपको लगातार इक्कीस दिन तक एक सौ इक्कीस बार मंत्र का जाप करना है। वो आप माला भी रख सकते हो, माला से भी कर सकते हो, और माला ना हो तो आप डायरेक्टली ऐसे भी कर सकते हो। बस आप गिनती ध्यान रखें कि एक सौ इक्कीस बार आपको इक्कीस दिन तक मंत्र जाप करना है। पूर्ण एकाग्रचित होकर के हनुमान जी का ध्यान लगा करके तब आपको मंत्र जाप करना है। और साथ में आप जैसे कि लोग कह देते ना कि भाई एक सुरक्षा घेरा बना लिया, तो हनुमान जी की साधना में कोई सुरक्षा घेरा आपका काम नहीं करेगा। आप देखिए, मैं आपको एक बहुत ही छोटी सी बात सीधे सरल शब्दों में समझा देता हूं कि जो सुरक्षा घेरा होता है वो आपने लगा लिया, मान लिया कि आप हनुमान जी की साधना कर रहे हैं, आपने भैरव बाबा का सुरक्षा घेरा लगा लिया। अब क्या होगा, जब आप कोई गलती करोगे तो यार दो शक्तियां आपस में कभी टकराती नहीं है, कभी वो टकराएंगी नहीं आपस में, नुकसान आप ही का होगा। क्योंकि कभी भी कोई भी दो शक्ति जो प्रचुर शक्ति हैं, प्रचंड शक्ति हैं, वो कभी भी आपस में नहीं टकराती हैं, वो नुकसान आप ही का करेंगे। वो अलग बात है। और वो भी वो अलग बात है कि जैसे मान लिया कि आपने सुरक्षा घेरा लगा, आप किसी भूत प्रेत की साधना कर रहे हो, जिन्न की साधना कर रहे हो, या फिर किसी और योगिनी की साधना कर रहे हो, तो उसमें सुरक्षा घेरा आपका काम करेगा। अगर आप हनुमान जी का सुरक्षा घेरा लगाते हो या भैरव जी का या माता रानी का सुरक्षा घेरा लगाते हो तो उसमें आपके लिए सुरक्षा घेरा काम करेगा। लेकिन अगर आप, और वो भी सिद्ध होना चाहिए सुरक्षा घेरा, तब काम करेगा। और अगर आप सोचते हो कि हम हनुमान जी की साधना करें और भैरव जी का सुरक्षा घेरा करें, तो भाई नहीं होता ऐसे, नुकसान आप ही का होगा, क्योंकि गलती आप करोगे तो नुकसान होगा। तो इसलिए ऐसा काम ना करें कि सुरक्षा घेरा किसी और आ, मतलब देव का ना लगाएं। अगर आपको प्रार्थना ही करनी है तो स्वयं हनुमान जी से ही प्रार्थना करें कि हे हनुमान जी महाराज, अगर मुझसे कोई गलती हो जाए तो हे प्रभु मुझे क्षमा करना। तो मेरे कहने का मतलब यह है कि जिस शक्ति की आपसे साधना कर रहे हो उसी शक्ति से आपको प्रार्थना करनी है और अपने गुरु का नाम स्मरण रखना है, तो तब आप सही इस मार्ग पर होंगे। वरना फिर सही, अगर आपने किसी और का घेरा लगाया तो फिर सही मार्ग पर नहीं होंगे। मेरे कहने का मतलब, मैंने छोटी सी बात थी वो समझा दी आपको, ठीक है। अब आपको क्या करना है कि इक्कीस दिन तक आपने एक सौ इक्कीस मंत्रों का जाप किया, ठीक है। शनिवार के दिन से स्टार्ट करना है आपको, ठीक, और एकांत कमरे में करना है। और अगर आपके गुरु हैं तो फिर आप गुरु मंत्र आपके दिया हुआ है उन्होंने, तो फिर आप उससे करने से पहले गुरु मंत्र का भी जरूर जाप करें, चाहे भले ही आप इक्कीस बार करें, लेकिन जरूर करें। अब जब इक्कीस दिन आपके पूरे हो जाएंगे तो हो सकता है कि उसमें छोटी मोटी चीज़ें, जैसे मान लिया कि आपको कहीं पे सर्प की फुंकार लगे या फिर कोई ऐसा लगे कि आपके आसपास कोई चल रहा है, तो घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वो सब हनुमान जी की जब आप साधना करेंगे तो ऐसा हो सकता है, और ना भी हो ये कोई ज़रूरी नहीं है, मतलब हो भी सकता है और ना भी हो। मेरे कहने का मतलब यह है कि आपको निश्चिंत होकर के जाप करना है बस।
जब आपके इक्कीस दिन पूरे हो जाएं तो समझ जाओ कि अब आपका मंत्र सिद्ध हो गया है। और जब भी कोई आप ऐसी परेशानी देखो, भाई किसी के ऊपर भूत प्रेत या जिन्न की सवारी है, या फिर कोई मतलब उसके ऊपर हवा बोल रही है, या वो इधर उधर की एल फैल की चीज़ें कर रहा है, तो या फिर आप भी कहीं अगर ऐसी जगह फंस जाओ कि वहाँ आपको भय लगे, या समझो कि कहीं पे मतलब कि जहाँ भी आप ऐसा समझो कि मुझे भय लग रहा है, यहाँ पे कुछ गलत चीज़ें हैं, तो वहाँ आप प्रयोग कर सकते हो मंत्र का। ठीक है, कुछ नहीं करना है आपको, एक बार मंत्र का प्रयोग किया, अपने शरीर के ऊपर फूंक मार लिया, आपका आप बंधन हो जाएंगे, आपको फिर कोई चीज़ छू नहीं पाएगी। और अगर आप किसी और को ऊपर भूत लगा है, प्रेत लगा है, तो उसको हटाना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, आप चौराहे से ना या तो कंकड़ ले लें, जैसे चौराहे की कंकड़ होती है छोटी छोटी, वहां से वो कंकड़ ले लें, या फिर उड़द ले लें, और उसके ऊपर आपको जो है मतलब पांच या सात बार उसको अभिमंत्रित कर लेना है इसी मंत्र से। और एक बार मंत्र पढ़ा और रोगी के ऊपर उड़द का दाना या फिर कंकड़ मारा, फिर दूसरी बार मंत्र पढ़ा और फिर रोगी के ऊपर उड़द का दाना या फिर कंकड़ मारा। इस प्रकार से आप मंत्र पढ़ते जाओगे, कंकड़ मारते जाओगे, तो आप देखिए कि आप भूत प्रेत जो भी उसको लगा होगा वो चिल्लाना स्टार्ट कर देगा कि मर गया मर गया मर गया। और अगर आप उसको छोड़ना चाहते हो तो आप उसको वचन लेकर के छोड़ सकते हो, लेकिन अगर आप उसको लगातार मारते रहे लगातार मारते रहे तो आप समझिए कि वो निश्चित रूप से भूत का अंत हो जाएगा, मतलब कि पंगु हो जाएगा, वो किसी को फिर पकड़ने के लायक नहीं रहेगा, उसका अंत हो जाएगा निश्चित रूप से। लेकिन मैं फिर भी कहूँगा कि उस पोजीशन में भी आपको उससे वचन लेकर के उसको छोड़ देना चाहिए, क्योंकि उसको भी मारने से आपको पाप लगेगा। तो मेरे कहने का मतलब ये है, और आप उसको जो है छोड़ सकते हो, ठीक है, वचन लेके छोड़ दिया, कोई दिक्कत नहीं है, फिर वो दोबारा उसको परेशान नहीं करेगा। लेकिन आप लगातार अगर उसको मारते रहे तो भूत का अंत निश्चित रूप से है, निश्चित रूप से उसका अंत हो जाएगा। अब मैं आपको इस मंत्र को बताता हूँ कि वो मंत्र क्या है। तो देखिए, इस मंत्र को मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, क्योंकि काफ़ी बड़ा मंत्र है, शायद याद ना रहे, तो आप वहाँ से याद कर सकते हो। लेकिन डिस्क्रिप्शन पे जैसे ही मैं वीडियो डालूंगा तो हो सकता है कि दो चार घंटे डिस्क्रिप्शन में ना आए मंत्र, लेकिन मैं बाद में उसको डाल भी दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो थोड़ा इंतज़ार कर लें आप। तो मंत्र आप सुन लें, मंत्र क्या है। ओम नमो आदेश गुरु का हनुमंत वीर बजरंगी, वज्रधार डाकनी साकनी भूत प्रेत जिन्न खईस को ठीक ठीक मार मार, नहीं मारे तो निरंजन निराकार की दुहाई। अब मैं मंत्र एक बार फिर बता देता हूं, ध्यान से सुन लें। ओम नमो आदेश गुरु का हनुमंत वीर बजरंगी वज्रधार डाकणी साकणी भूत प्रेत जिन्न खईस को ठीक ठीक मार मार, नहीं मारे तो निरंजन निराकार की दुहाई। ये shabar mantra है और बहुत ही प्रचंड मंत्र है, जिसमें कि हनुमान जी को ठीक ठीक आदेश दिया गया है कि उसको ठीक ठीक मारना है, और अगर तुम नहीं मारते तो आपको निरंजन निराकार की दुहाई है, शपथ दे दी गई है, शपथ दी गई है इसमें। तो मेरे कहने का मतलब है कि मंत्र बहुत ही शक्तिशाली है और ये मंत्र मैंने आपको दिया है, तो आप इसका प्रयोग भी सावधानी के साथ करें और साधना भी, ठीक है। तो फिर मैं आपसे फिर वही एक बार फिर मैं बोलूँगा कि मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि मुझे भी थोड़ा मोटिवेशन मिले, मेरा चैनल भी आगे ग्रोथ करे और मैं इसी तरह की नई नई जानकारियाँ और सही और सटीक रूप में मैं आपको देता रहूँ। तो बोलिए मेरे साथ, आप बोलिए, बोलिए वीर बजरंग बली।